आस्ताम वेकूम गाईज अमीद है आप सब भैरियत से होंगे कल हमने हमारी मट्टी छोड़ी थी दर तो देखती हैं कि आज कैसी त्यार होगी है हमारी प्लांटेशन के लिए कि नहीं कल हम इदर छोड़ते गे थे उदर रिखी बड़ी होई है यह देखें जी वाव इसी मट्टी चाहिए थी बिल्कुल अब यह मट्टी बिल्कुल हमारी प्लांटेशन के लिए बेहतर है अब हम करते हैं इसकी प्लांटेशन शुरू देखते हैं यह देखें बिल्कुल मट्टी नरम हो गया हम हम इसके लिए निकालेंगे एक छोटा सा गड़ा ऐसे ऐसे ऐ देखें जी ये गड़ा बन गया है क्योंकि हमारे पास नीचे गम जगा काम है इसलिए हम चाथ पेकार रहे हैं ब्लाड़ीशन ये देखें हमारे इर्दिगित की पहाड़ियां वादियां अलहम्दुलिल्ला हमारे कश्मीर ये हमारा अगया बो देखें अलहम्दुलीला ये हमारे कश्मीर ने लिखें है अलहम्दुल्लाख राजमुशन ये धोन लोलगा है रही विवर आप्यक्रा पेज़ेंगं झाल सब्सक्रादर रहे हैं इन्शाला जब फाल आ जाएगा पिर आपको दिखाएए देखे नहें हमारा गडा त्यार होगें अब हम इसमें ठाल लेंगे थोड़ी सी चीनी चीनी डालेंगे चीनी यह लिए यह हमने डाल दी चीनी चीनी मैं चीनने डालकिये middle at every week मस्याइल्ला से यह देखिए जी ये ये हम रक्रेम जायए इसमें अब हम करेंगे धोरा सा गड़ा थोड़ा कर लेंगे ये हमारी कुछ सहल्ग है इसलिए जीननी इसक इंदर हें दिमिटे के अंदर वह उचेशक हो जाएगी और ऐसे ये लगा के अब ऐसे खड़ा काई के अब इसमें हम मट्टी डालेंगे ये मट्टी डाल दी ये ऐसे मट्टी डाल देंगे ये इधर ऐसे ये हमने लगा दी अब अब इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर लेंगे अलहुंद्रिल्ला मट्टी माजी बहुत नरम हो गई थी आपने इस तरह से ही मट्टी नरम कर लेनी है कोई एक्स्ट्रा जीज नहीं आड़ करनी खाद वेड़ा क्योंकि इसको नक्सान पहुंद सकता है और गुलाव लागान कि अवलाव की खाद कर क्योंकि ताप मोसम ठध़ा ठंडा खोऊता है और इसलिए अगर आप सर्दोलाकू में रहते हैं तो फिर आप कभी भी कार सकते हैं सुरी यह थोड़ा पानी करेंगे इसमें अब यह हमने पानी कर दिया बस अब हम इसे छोड़ देंगे अब हम इसको और अगा आपको बताते रहेंगे ये कितने दिनों में अपकी प्लांटेशन तियार होगी तोके तोके अलाहफीज गाइस प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करें अलाहफीज फिर मुलाका थुद्खियका